हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ एक बहुत ही टेस्टी गुजिया की रेसिपी लेकर आए हैं। जैसे कि मार्केट से नॉर्मली गुजिया मिल जाती है, लेकिन आज हम बहुत ही आसान तरीके से घर पे बनाएंगे। और जो मार्केट वाली गुजिया होती है वो बहुत ज़्यादा मीठी होती है, उसके ऊपर चाशनी चढ़ी होती है। लेकिन आज हम बिना चाशनी वाली गुजिया बिल्कुल हेल्दी तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। तो इसे हम बिना सांचे के भी बनाएंगे, कोई सांचा नहीं लगेगा इसमें। और इसको बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और इसका टेस्ट होगा बहुत ज़्यादा लाजवाब होगा। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। नॉर्मली घर के सामान से हम इसे बनाकर रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने मैदा लेना है। यहाँ पे हमने दो कप मैदा लिया है। इसको हमने छान कर यूज़ करना है क्योंकि कोई भी इम्प्योरिटी होगी वो इसमें से निकल जाएगी। दो कप मैदा लेकर हमने इसको छान लिया है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। नमक हमने बिल्कुल चुटकी भर डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। इसे थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। जो नमक होता है वो मैदे का जो टेस्ट होता है वो बढ़ा देता है, और ऐसा होता है कि मीठी होती है गुजियाँ तो नमक के साथ इसका टेस्ट बैलेंस भी हो जाता है। इसमें अंदर थोड़ा सा होल बनाकर यहाँ पे ऑयल या फिर घी डालेंगे। मैं यहाँ पे देसी घी मेल्ट करके डाल रही हूँ। यहाँ पे छः चम्मच हमने या फिर वन फोर्थ कप इसके अंदर घी का डाल देना है। अब हम इसे अच्छी तरह क्रम्बल कर लेंगे। घी या फिर मोयन की जो मात्रा होती है वो उतनी होनी चाहिए कि जो आपका मैदा है वो बिल्कुल क्रम्बल हो जाए। तो क्रम्बल करने के बाद हमने इसको अच्छी तरह नीड कर लेना है। डो हमारा हार्ड बनेगा, ढीला डो हमने बिल्कुल नहीं बनाना है, नहीं तो जो गुजिया बनेगी वो सौगी सी बन जाएंगी। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम एक हार्ड सा डो बनाकर रख लेंगे। इसको देखिए कितना टाइट मैंने इसको गूंथा है, और इसे गीले कपड़े से ढककर आपने रख देना है। पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ दीजिए, तब तक इसकी फिलिंग रेडी कर लेते हैं। यहाँ पे हमने एक पैन गर्म होने के लिए रखा है, उसके अंदर एक चम्मच देसी घी डाल देते हैं। घी हमने बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस एक ही छोटा चम्मच हमने ऐड किया है। घी अब जब मेल्ट हो जाएगा तब इसके अंदर हम डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स मैंने यहाँ पे चॉप करके यूज़ किए हैं। यहाँ पे वन फोर्थ कप के करीब मैंने यूज़ किया है काजू, और वन फोर्थ कप ही हमने डाला है पिस्ता, और उतने ही मैंने डाले हैं बादाम। इनको हमने अच्छी तरह रोस्ट कर लेना है। इसको आपने लो फ्लेम पे अच्छी तरह रोस्ट करना है। इसका जो मॉइस्चर है वो निकल जाना चाहिए, और इसे आप चलाते हुए रोस्ट करेंगे, बीच में आपने छोड़ना नहीं है और फ्लेम को हाई भी नहीं करना है। तो इसका कलर जब थोड़ा सा चेंज हो जाएगा तब तक इसको भूनना है। इसके अंदर और भी जो इंग्रेडिएंट लगेंगे वो आप ध्यान से देखिएगा। जो गुजिया होती है ये ओनली मावे की भी बनती है, और आप इसे थोड़ा सा अलग टेस्ट के साथ भी बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कोकोनट पाउडर डाल दिया है। गुजिया में कोकोनट पाउडर का जो टेस्ट होता है बहुत अच्छा आता है। यहाँ पे इसे भी इसके साथ ऐड कर लेंगे और थोड़ा सा सौटे करेंगे। कोकोनट पाउडर को बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए हल्का सा ये भुन गया है। अब इसके अंदर मैंने इलायची डाल दी है क्रश करके। छः से सात इलायची हमने इसके अंदर क्रश करके डाल देनी है।
और ये इसको थोड़ा सा भून कर हमने रेडी करना है। और अब ये हमारा रेडी है मिक्सचर। अब इसके अंदर मैं किशमिश डाल रही हूँ। किशमिश सबसे बाद में डालनी है, क्योंकि अगर किशमिश को हम ज़्यादा भूनते हैं तो वो काली पड़ जाती हैं। तो लीजिए दो मिनट सौते करने के बाद ये हमारा मिक्सचर रेडी हो गया है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए किसी पैन में निकाल लेंगे। तो अलग पैन में निकाल कर इसको रख लेते हैं और तब तक ये ठंडा हो जाएगा। अब वही पैन हमने खाली करके दोबारा से गैस के ऊपर चढ़ा दिया है। अब इसके अंदर एक चम्मच घी का डाल लेते हैं। घी को हमने अच्छी तरह गर्म कर लेना है और फ्लेम को हमने लो रखना है। अब इसके अंदर तीन से चार चम्मच सूजी के डाल के अच्छी तरह भूनने हैं पहले। यहाँ पे हमने एक चौथाई कप सूजी का लिया है। सूजी को हमने लो फ्लेम पे अच्छा सा भूनना है, बिल्कुल गोल्डन होने तक इसको आप चलाते हुए भून लेंगे अच्छी तरह। ये सूजी का कलर काफ़ी चेंज हो गया है, इसे भी हम ड्राई फ्रूट के साथ ही निकाल देंगे और वही पैन हमने दोबारा गर्म होने के लिए रखा है। अब इस पैन के अंदर मैंने खोया डाला है, यानी कि मावा डाला है ढाई सौ ग्राम। आप घर का बना हुआ खोया यूज़ करेंगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। मैंने घर पे ही बनाया हुआ है। आप सूखे दूध का खोया भी बना सकते हैं। तो इसे हमने अच्छी तरह भून लेना है। इसे दो से तीन मिनट भूनेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे, जब तक इसमें से घी नहीं निकल जाता है। तो आप देखिए कितना ये परफेक्ट हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं थोड़ा ठंडा होने के बाद। यहाँ पे ये जो मिक्सचर है, मैंने ड्राई फ्रूट और सूजी को तो मिक्स कर ही दिया था। यहाँ पे हम इसके अंदर खोया डाल लेंगे थोड़ा सा ठंडा करके। इतना ठंडा कर लेना है जिसे आप अच्छी तरह टच कर सको, क्योंकि अगर गर्म मिक्सचर में हम चीनी डालते हैं तो वो मेल्ट हो जाती है। यहाँ पे मैंने एक छोटा कप चीनी का लिया है, उसको पीस लिया है। पीसने के बाद इसके अंदर डाल के अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और ये फीलिंग फिर रेडी हो जाएगी। अब इसमें एक अच्छा सा टेस्ट देने के लिए डाल देते हैं सौंफ का पाउडर। मैंने यहाँ पे छोटे दो चम्मच सौंफ का पाउडर लिया है और इसे डाल देंगे इसके अंदर और अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। जो सौंफ का पाउडर होता है वो किसी भी फिलिंग को बहुत ही ज़्यादा टेस्ट को एनहेंस कर देता है। तो लीजिए फिलिंग हमारी रेडी हो गई है। अब हम डो को चेक करते हैं कि डो हमारा रेडी हुआ है कि नहीं। अब 10 मिनट के मैं बाद मैंने डो को खोल के देखना है। ये जो कपड़ा है उसके ऊपर से उतार कर चेक करते हैं। अब डो हमारा बिल्कुल परफेक्ट है। इसे एक मिनट के लिए पहले अच्छी तरह नीड कर लेते हैं। तो इसमें से अब छोटी-छोटी लोइयाँ निकाल लेंगे। इसके जो पोर्शंस हैं छोटे-छोटे निकाल लेते हैं। इसकी जो लोई बननी है बहुत ज़्यादा मोटी नहीं बनेगी। अगर बहुत ज़्यादा मोटी बनाते हैं तो गुजिया ऊपर से पक जाती है, अंदर से कच्ची रह जाती है। अब इस लोइयों को हमने इस तरह बिल्कुल राउंड शेप में निकाल कर रख लेना है। इसके अंदर क्रैक्स बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए।
अब लीजिए, सारी लोइयाँ मैंने बना ली हैं। अब इसे भी हम गीले कपड़े से ढक के रख देंगे साइड में और एक एक लोई को लेंगे और अच्छी तरह बेल लेंगे। इस तरह बेलन के ऊपर हल्का सा घी लगा लीजिए या तेल लगा लीजिए और इसे इस तरह आप बेल लीजिए बिल्कुल पतला सा। यहाँ पे बहुत मोटी जो पूड़ी है वो बिल्कुल नहीं बनेगी, अगर मोटी बनेगी तो आपकी गुजिया बिल्कुल अच्छी नहीं बनेगी। तो इस तरह हमने इसको पतला सा पहले बेल लेना है। बेलने के बाद अब इसके अंदर हम रखते हैं फिलिंग। फिलिंग का एक चम्मच हम इसके अंदर डाल लेते हैं और फिलिंग को थोड़ा सा फैलाकर ही डालेंगे और आधे पोर्शन में हमने फिलिंग को रखना होता है। इसको इस तरह रखेंगे और पहले सेटल कर लेंगे इसको थोड़ी लंबाई में। आप इस तरह इसे सेटल कर लीजिए और साइडों में लगाइए पानी। थोड़ा थोड़ा पानी लगाएंगे इसको लॉक करने के लिए। और अब हमने क्या करना है, इसको ऊपर से ओवरलैप कर देना है। ऊपर वाले हिस्से को हम नीचे वाले हिस्से से मिलाकर इस तरह ओवरलैप कर देंगे और इसको लॉक कर देंगे। इस तरह हमारी ये सिंपल गुजिया बन जाएगी बिना सांचे के। यहाँ पे गुजिया सांचे से अगर बनाते हैं तो काफ़ी टिपिकल सा होता है, लेकिन हाथ से बनाने में बहुत ही ईजी लगती है मुझे तो। तो यहाँ पे हम इसके अंदर डिज़ाइन बनाएंगे। डिज़ाइन बनाने के लिए हम इसको थोड़ा सा एक साइड से शुरू करेंगे डिज़ाइन बनाना। इस तरह लॉक करने के बाद अब हम इसे हल्का सा खींच के ऊपर की तरफ टर्न करेंगे और इसको हल्का हल्का पहले खींचना है और ऊपर की तरफ टर्न करना है। तो इसी तरह ये डिज़ाइन हमारा बहुत ही बढ़िया से बनकर रेडी हो जाएगा। जैसे कि हलवाई बनाते हैं उसी तरह का ये हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगा। हल्का सा इसको पहले खींचना है और ऊपर की तरफ टर्न कर देना है और इसको लॉक कर देना है। तो लीजिए, ये डिज़ाइन हमारा बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह हमने अपनी सारी गुजिया बनाकर रेडी कर लेनी है। अगर आपको थोड़ा मुश्किल लगे आप सांचे की हेल्प से भी बनाकर इसे रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने एक पूड़ी बेली है, इसको मैंने इस तरह सांचे के ऊपर फ्रेम के ऊपर रख लिया है और हल्का हल्का सा पहले इसको पानी लगा लेते हैं। पानी लगाने के बाद सेम वैसे ही हमने इसके अंदर फिलिंग रखनी है। और ये देखिए, इसको आपने सांचे के बिल्कुल ऊपर तक रखना है, सांचे के अंदर नहीं जानी चाहिए। फिलिंग को हम इसके अंदर इस तरह सेट कर लेते हैं। पहले सेट करने के बाद हमने इसको लॉक करना है। लॉक करके इसको दबा देना है अच्छी तरह। देखिए, फिलिंग सेट कर ली है, इसे हम इस तरह अच्छी तरह दबा देंगे और जो पूड़ी है वो सांचे के बिल्कुल बाहर तक होनी चाहिए। लॉक करके इसको कट कर देंगे और जो एक्स्ट्रा डो है वो हटा देंगे। तो इस तरह सांचे के साथ भी ये गुजिया बनकर अच्छी तरह तैयार हो जाएगी। आपकी चॉइस है, चाहे आप सांचे से बनाइए चाहे आप बिना सांचे के बनाइए। तो ये हमने इस तरह इसको रेडी कर लिया है। आप इसी तरह पहले बना लीजिए सारी। और इनको बनाने के बाद आपने क्या करना है कि इसको गीले कपड़े पे रखना है।
इसको आप इसी तरह खुले में नहीं रखेंगे, अगर आपने खुले पे रखा तो ये सूख जाएंगी ऊपर से और फ्राई अच्छी तरह नहीं हो पाएंगी। तो ये जो टॉवल है मैंने इसको अच्छी तरह गीला कर लिया है। गीला करके निचोड़ के अब इसके अंदर इसको रख देंगे और ढक के रख दीजिए इसको। चाहे आप थोड़ी देर के लिए भी रखेंगे तो ये बिल्कुल सूखेंगी नहीं। अब मैंने सारी गुजिया बनाकर रेडी कर ली हैं। अब हम इन्हें फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए जो ऑयल का टेम्परेचर है वो लो फ्लेम पे होना चाहिए, हाई फ्लेम पे बिल्कुल नहीं होगा। आप गुजिया को ऑयल या घी में दोनों में फ्राई कर सकते हैं। मैं यहाँ पे घी ले रही हूँ, तो घी को मैंने अच्छी तरह गर्म कर लिया है। गर्म करने के बाद हमने फ्लेम को बिल्कुल लो कर दिया है। अब इसके अंदर गुजिया को डाल देंगे और इसे फ्राई होने देंगे। अभी एक मिनट के लिए आपने इसको पलटी नहीं करना है। एक मिनट के बाद थोड़ा सा टेक्सचर इसका बढ़िया हो जाएगा, फिर आप इसे पलटी कर दीजिए। इसी तरह बीच-बीच में टर्न करते हुए आपने गोल्डन होने तक फ्राई करना है। अब लीजिए गुजिया हमारी फ्राई हो गई हैं। कलर देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया इनका आ गया है, बिल्कुल क्रिस्पी सी कुरकुरी और अंदर से बिल्कुल माउथ मेल्टिंग गुजिया हमारी बनकर रेडी हुई हैं। अब हम इन्हें नैपकिन के ऊपर निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं गुजिया ने ऑयल को बिल्कुल एब्जॉर्ब नहीं किया है। बहुत ही बढ़िया गुजिया हमारी बनकर रेडी हुई है। अगर आपका डो बिल्कुल परफेक्ट बनेगा तो गुजिया ऑयल को एब्जॉर्ब नहीं करती हैं। इनको हमने नैपकिन के ऊपर निकाल लेना है और, और भी जितने लॉट हैं आप इसी तरह फ्राई कर लेंगे। और एक चीज़ का ध्यान रखेंगे कि इसमें जो आपने लॉकिंग किया है आपका लॉक साइड से खुलना नहीं चाहिए। अगर लॉक इसका खुलेगा तो घी या फिर ऑयल होगा जो गुजिया के अंदर चला जाएगा, उस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। तो इसी तरह हमने सारे लॉट अपने फ्राई कर लेने हैं। तो लीजिए हमने सेकंड लॉट को भी निकाल लिया है और बहुत ही टेस्टी बिल्कुल खस्ता गुजिया हमारी बनकर तैयार हुई हैं। बिल्कुल झटपट बनने वाली ये रेसिपी है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी है आप हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे हम किसी नई रेसिपी के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।